थार नगरी में मौसम के बदलने का मिजाज निरनतर जारी हैं धूल भरी आंजियों वा बरसात के बाद अब गर्मी ने एक बार फिर से अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिये हैं बाड़ मेर में लगातार तापमान में वर्दी के बाद गर्मी में बड़ोतरी हुई हैं दिन वर रात के तापमान में दिनों दिन होरी वर्दी से आम जन जिवन अस्त व्यस्त हो गया है पारा 45 डिगरी पार करने के बाद बाजारों में सननाटा चा गया दोपर बात तो हलात यह रहते हैं कि तवे की माफिक तपती सड़कों पर पूर्ण सनाटा चाया रहता है 42 दिगरी सेल्सियस के पार पारा, चिल चिलाती धूप, गर्म हवा देते पंके कूलर पश्मीराजिस्तान के बार्मेर में अगले कुछ दिनों तक ऐसा ही मौसम तेज तलक तस्वीर ऐसी ही लिए रखेगा जून के आकरी सब्ता में परदेश में मानसुन दस्तक देगा तब तलक गर्मी यूही जुलसाती रहेगी मौसम इबाग नेजारी पूरो अनुमान के मताबित 25 जून तक पश्मीराजिस्तान के बार्मेर में जेसल मेर में रोजाना यूही धूप खिलती रहेगी धूप यूही निकलती रहेगी तब तक कहीं भी आंधी पानी का कोई आश्रा नजर नहीं आ रहा है हाला कि कहीं कहीं गरच चमक के साथ हलकी बूंदा बांदी हो सकेगी लेकिन इस से उमस भरी गर्मी और बढ़ जाएगी जून के सुरुआती दिनों में मौसम के नम तेवरों का रुख अब तीखा हो चला है बार में जेसल में समेट पूरे राजस्तान में लोग धूप की तपिस से बेहाल है मंगलवार को दिन में भैंकर गर्मी बुद्वार को भी जारी रही तड़के ही लोगों के पशीने से सरीर तर बतर नजराए मौनिंग वाक पर निकले लोगों उमस से बेहाल नजराए सुबह छे बज़े से ही पारा 30 दिगरी सेलसित तक पहुँच गया जो सूरज निकलने के साथ ही चड़ता गया और चड़ता गया दौपैर होते होते पारा 42 दिगरी सेलसित पहुँच गया सेहर के लोग इस गर्मी से बचने के लिए जतन करते नजराए और सीतल पे की दुकानों पर भीड कुछ जादा ही नजराई जोत्पुर इस सित मोशम विग्यान केंदर के मुदाबित फिलहाल 14 जून तक गर्मी के राहत मिलने के कोई आशार नहीं है हाला कि 22 से 25 जून के बूच मोशमी बदलाओं के चलते परदेश में कुछ इस तान और पर गरज चमक के साथ हलकी बारिस हो सकती है बहराल बारमेर में बुद्वार को गर्मी का सितम अपने सबाब पर रहा जिस से लोगे हैरान परिशान नजर आए